Hello dear student, today I am going to explain CYP of unit 16. Okay, question number 1, 2, 3, 4 and 5. Okay, इस वीडियो में हम आपको क्वेश्चन नंबर CYP का 1, 2, 3, 4, 5 एक्सप्लेन करने जा रहे हैं, ठीक है ना। तो वीडियो को आप एंड तक देखिएगा और सभी क्वेश्चन को अच्छे से समझिएगा। चलिए first time question number 1, tick the correct answer. Number A, the volume of a cube of side 6 centimetre. देखिए टिक द करेक्ट में जो नंबर 1 है, the volume of a cube of side 6 centimetre. आपको volume फाइंड करना है वो क्यूब का जिसकी साइड 6 सेंटीमीटर है। तो volume इससे पहले आपको एक्सरसाइज में बताया गया है कि volume of cube is equal to side into side into side, यानी 6 का अगर आप 3 बार मल्टीप्लाई कर दोगे तो वो आंसर आपका आ जाएगा। 6 इंटू 6 इंटू 6, जब आप इंटू करोगे 6 6 या 36, 36 का इंटू 6 में करेंगे तो 216 सेंटीमीटर क्यूब आपका आ जाएगा, यानी second option is right. Okay, question number B, volume of cube. देखिए volume ऑफ क्यूब यानी side into side into side 3 times है, यानी साइड पावर 3, यानी कि first option is right. Okay, चलिए क्वेश्चन नंबर हम सी की तरफ चलते हैं। How many small cubes of side 10 centimetre can be put in a cube cubical box of side 80 centimetre. देखिए एक क्यूबिकल बॉक्स है 80 सेंटीमीटर का, उसमें कह रहा है कि कितने छोटे स्मॉल 10 सेंटीमीटर के बॉक्स कट सकते हैं। तो इसके लिए आप क्या करिए, दोनों का volume निकालिए, ठीक है ना। मैं आपको यहाँ पे शॉर्ट, बिल्कुल शॉर्ट तरीके से बताता हूँ। जैसे अगर volume हम, अ, बिग, अ, क्यूबिकल बॉक्स का निकालेंगे तो आएगा 80 मल्टीप्लाई 80 मल्टीप्लाई 80, और जब स्मॉल बॉक्स का निकाल के डिवाइड करेंगे तो स्मॉल बॉक्स का divide into 10 into 10 into 10 आए, आएगा, ठीक है ना। जब इससे हम डिवाइड करेंगे तो ये तीनों जो जीरो हैं ऊपर वाले तीनों जीरो से कैंसिल होंगे। एट एट जा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर एट जा फाइव हंड्रेड ट्वेल्व, यही आपका आंसर आएगा। देख लीजिए कौन सा ऑप्शन राइट है, ये second option is right. Okay, चलिए डी की तरफ आते हैं। The volume of a cuboid is 0.25 centimetre cube, तो write it in millimetre cube, यानी जो सेंटीमीटर है उसे मिलीमीटर में कन्वर्ट करना है। ओके, तो हम ऐसे कंडीशन में क्या करेंगे, ये जो मिलीमीटर से सेंटीमीटर बनाना होता है या सेंटीमीटर से मिलीमीटर, तो अगर 1 सेंटीमीटर में देखते हैं तो 1 centimetre is equal to 10 millimetre, ठीक है ना, मिली सेंटी इस तरीके होता है। तो 10, इसमें 10 का हम 3 टाइम्स इंटू कर देंगे, यानी 10 इंटू 10 इंटू 10, ठीक है, क्योंकि एक सेंटीमीटर क्यूब लगा हुआ है। जब 10 का 3 टाइम इंटू करेंगे तो ये 3 स्टेप पीछे आएगा, क्योंकि 3 जीरो उसमें होता है, 250 एम एम क्यूब आपका आंसर हो जाएगा। हम्म। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पर।
बैठ गए कुर्सी।
Question number two, find the volume of the following sides by counting the number of cubes, volume of each small cube measure one centimetre cube. ये क्वेश्चन आपका प्रीवियस एक्सरसाइज में भी आया है, ठीक है ना, वहाँ पे काउंटिंग करके आपने किया है, यहाँ पे भी सेम यही चीज़ है। कहता है जो एक स्मॉल क्यूब्स आपको दिख रहा है, ये छोटा वाला बॉक्स, वो वन सेंटीमीटर क्यूब इसकी वैल्यू में है। तो ये पूरे जितने बॉक्स वन ए में दिए गए हैं उसमें कितने, आप देखिए सिंपली काउंट करके भी ऐड कर सकते हो, लेकिन आप थोड़ा सा इसको लेंथ ब्रीथ हाइट करके करेंगे तो और सिंपल आएगा। देखिए volume जैसे फोर इंटू फोर हमने क्यों किया, क्योंकि पहले मैंने इतने बॉक्स को एक साथ किया, ये देख रहे हैं ना, ये जो एक साइज की बिल्कुल है ये, ठीक है। तो इसमें देखिए फोर बॉक्स आपके हैं, one two three four vertical और one two three four horizontal. ये देखिए four one two three four, तो फोर इंटू फोर करेंगे सिक्सटीन आ जाएगा। देखिए फोर इंटू फोर सिक्सटीन। अब नीचे वाला भी काउंट कर लीजिए, देखिए इसमें कितने हैं, one two three four five six, six ऊपर भी है सिक्स नीचे, यानी टू इंटू सिक्स ट्वेल्व, दोनों ऐड कीजिए ट्वेंटी एट सेंटीमीटर की आंसर आपका आ गया। बी में देखिए अब इसमें जो है volume length into breadth into height से ही निकले, क्योंकि ये क्यूबाइड शेप में है। तो इसमें देखिए लेंथ में कितने बॉक्स हैं, one two three four five, ये देखिए फाइव लिखा है ना, टू, इसमें ब्रीथ देखिए one two, two box back side जा रहा है टू, हाइट ऊपर देखिए one two three four five six, ये सिक्स हो गया, तो फाइव टू जा टेन, टेन सिक्स जा सिक्सटी हो गया, ठीक है, इस तरीके। अगला देखिए number C, length into breadth into height, इसमें देखिए वन टू थ्री फोर, ये अब इसमें देखिए बैक साइड में कितना जा रहा है, वन टू थ्री, ठीक है, हाइट कितना है वन टू थ्री फोर फाइव, ये फोर थ्री जो ट्वेल्व, फाइव जो सिक्सटीन, सिक्सटी में अब तीन इसमें एक्स्ट्रा भी दिया है, वन टू थ्री बॉक्स, तो थ्री और ऐड कर देंगे, ठीक है ना। ये देखिए सिक्सटी थ्री सेंटीमीटर क्यूब हो गया, ठीक है। चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर आते हैं थ्री की तरफ, find the volume of the following. देखिए ये जो फिगर दिया गया है, ठीक है ना, इसको पहले हम ये समझेंगे कि ये क्यूब है क्यूबाइड। क्यूब में क्या होता है, जब लेंथ ब्रीथ और हाइट यानी तीनों साइड अगर सेम हो जाते हैं तो वो आपका क्यूब हो जाता है, ठीक है ना। तो इसमें देखिए 1.5, 1.5, 1.5 सभी सेम दिया है, ठीक है, तो ये क्यूब शेप में है। तो इसका volume निकालने का formula volume of cube is equal to side into side into side, 1.5 into one point five into one point five, multiply कर देंगे तो आंसर आपका आ जाएगा। आप इसका सॉल्यूशन देखना चाहते हैं तो यहाँ देख सकते हैं। ये देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री का है, side of cube 1.5 centimetre, volume of cube side into side into side 1.5 into one point five into one point five, multiply कर दीजिए 3.375। आप मल्टीप्लिकेशन आप खुद से भी करिएगा, ठीक है ना, तो उससे आपको कंफर्म हो जाएगा कि आपका आंसर क्या आ रहा है। चलिए अब हम डायग्राम सेकंड पे आते हैं, बी क्वेश्चन पे।
अब इस शेप को पहले आप पहचानिए, आइडेंटिफाई करिए है क्या ये। Length four, breadth two, height three, तो यानी जब डिफरेंट देगा तो वो क्यूबाइड शेप में आएगा, और cuboid, volume of cuboid is equal to length into breadth into height, ठीक है। तो इसका सॉल्यूशन देखिए सिंपल है, इंटू कर दीजिए तो खुद ही आ जाएगा, आपको खुद भी समझ में आ गया होगा। Volume of cuboid length into breadth into height, into कर लीजिए, आ गया आपका twenty four centimetre cube. Okay, तो इस तरीके आपका ये क्वेश्चन नंबर थ्री का जो सी है वो भी आपका बी के जैसा है, इसको आप खुद से सॉल्व करिएगा, ठीक है। हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। अब देखिए जो क्वेश्चन नंबर फोर है वो सबसे सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। यानी थ्री का ए जैसे है वैसे फोर का पूरा ए से लेकर जे तक होगा, यानी आपको सिर्फ volume निकालना, वो भी किसका, जो volume है वो एक क्यूब है, क्यूब का volume ही निकालना है। तो आप फार्मूला जानते हैं, side into side into side, ठीक है। Find the volume of the cube with the following sides, यानी साइड सेवन सेंटीमीटर है ए में, बी में थ्री सेंटीमीटर है, सी में नाइन पॉइंट टू मीटर है, यानी सबका जो साइड दिया हुआ है सभी का ए से लेकर जे तक क्वेश्चन में। तो साइड अगर ए हमें निकालना है तो लिखेंगे side is equal to seven centimetre, फिर नीचे लिखेंगे volume of cube, side into side into side, तीन बार मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। अब आप इसका भी सॉल्यूशन देखना चाहते हैं देख लीजिए, ये देखिए फोर का है, side seven centimetre, volume of cube, side into side into side, into किया ना, देखिए सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन सेवन जा थ्री फोर थ्री सेंटीमीटर क्यूब। अब बाकी क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है, सॉल्व करके आंसर मैच करके हमें आप सेंड करेंगे, ठीक है ना। एक हम आपको डेसिमल का बता देते हैं। देखिए एफ, एफ का क्वेश्चन है 2.5 millimetre, side is equal to 2.5 millimetre, volume of cube is equal to side into side into side, यानी 2.5 मल्टीप्लाई बाई 2.5 मल्टीप्लाई बाई 2.5, 25 25 जस्ट 625। आप देखो यहाँ पे मल्टीप्लाई भी हमने किया है, 6.25 का मल्टीप्लाई 2.5 में करेंगे तो हमारा आएगा 15.625, क्योंकि यहाँ पे देखिए दो स्टेप पे डेसिमल, यहाँ पे एक स्टेप, तो कितने स्टेप बाद आ जाएगा, थ्री स्टेप बाद डेसिमल आपका आ जाएगा। ओके, ये आपका आंसर हो गया। इस तरीके आपका ये क्वेश्चन नंबर फोर तक बिल्कुल भी सिंपल है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव थोड़ा सा हम देख लेते हैं क्या है। फाइव कुछ आपको इसमें थोड़ा समझना पड़ेगा, अब बहुत ज़्यादा नहीं है क्योंकि इससे भी डिफिकल्ट क्वेश्चन आपने प्रीवियस एक्सरसाइज में पढ़ा है। देखिए question number five, complete the table given below. Question number A, A में देखिए लेंथ सिक्स सेंटीमीटर ये दिया है ना, ब्रीथ फाइव सेंटीमीटर, हाइट थ्री, तो वी मतलब volume, volume यानी क्यूबिक सेंटीमीटर, कितनी क्यूबिक सेंटीमीटर होगी, तो ये क्यूबाइड से है, पहले ही कहा है, ठीक है ना। क्यूबाइड पहले ऊपर देखिए, ऊपर लिखा है ना क्यूबाइड, तो क्यूबाइड का फॉर्मूला क्या होगा, volume of cuboid is equal to length into breadth into height, यानी six into five into three, six five जा थर्टी, ये देखिए फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन सिक्स जा नाइन्टी, ठीक है ना। तो पहले का आंसर आपका नाइन्टी हो जाएगा। अब इसका सॉल्यूशन आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आपको देखना है तो ये देखिए बहुत सिंपल है, volume of cuboid length breadth into height, solve कर दीजिए। अब जो सेकेंड आएगा उस पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सेकेंड बी में length seven centimetre, breadth find out height two centimetre and volume fifty six। देखिए अब इसमें जो ब्रीथ फाइंड आउट करना होता है, ब्रीथ के कंडीशन में हम करते क्या हैं कि volume ऑफ volume, अब देखिए जैसे यहाँ पे volume दिया है, ठीक है ना, तो पहले हम लिखेंगे breadth of cuboid is equal to volume upon, अब अगर ब्रीथ निकालना है तो लेंथ और हाइट से डिवाइड कर दो, लेंथ इनटू हाइट, यानी जो साइड फाइंड करना हो उसको आगे लिखना और उसके बाद जो दो देंगे उनको नीचे लिख देना, ठीक है ना। यानी कि volume अपान जो भी दो देंगे यानी गिवन होंगे वो डाउन साइड में होंगे। तो देखिए इसमें क्या करेंगे हम, 56 हमारा क्या है, ये volume है, यानी इसका आंसर हो जाएगा 56 अपान क्या क्या दिया है, सेवन दिया है, टू दिया है, यानी सेवन इंटू टू, सॉल्व करिए आप। चलिए सेवन एट जा टू फोर जा, यही होगा ना, इसका आंसर क्या आ गया, देखिए फोर आ गया। अब इसका आंसर आप देख सकते हैं यहाँ पे भी, ये देखिए फोर बी का, breadth of cuboid volume upon length into height, ठीक है, सॉल्यूशन कर दीजिए फोर, ठीक है। अब इसी तरीके height of cuboid, C height of cuboid volume upon length into breadth, क्योंकि इसमें देखिए आपको हाइट फाइंड करना है, ठीक है ना। तो जब सी में हाइट हमको फाइंड करना है, देख रहे हैं हाइट, तो इसमें fifteen upon five into three कर दीजिए, ठीक है, आंसर तुरंत आ जाएगा आपका वन। डी में देखिए लेंथ फाइंड करना है तो volume upon breadth into height कर दीजिए, ठीक है, यानी जिसको फाइंड करना वो आगे और जो दिया रहेगा वो नीचे लिख दीजिएगा volume करके। सभी क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखिए आपको हम यहाँ पे दिखा देते हैं। हाइट फाइंड करना है, हाइट का बनेगा volume upon length into breadth, length find करना volume upon breadth into height, देख लीजिए आपकी स्क्रीन पर है इस समय। Volume, volume of cuboid, last में क्यूबाइट फाइंड करना, length into breadth into height कर दीजिए। ओके, तो डियर स्टूडेंट इस वीडियो में हमने CYP का question number one two three four five explain कर दिया है। सभी क्वेश्चन को वन बाय वन इसमें आप समझिएगा, पूरे वीडियो को सुनिएगा एंड तक और एक एक टॉपिक्स को अच्छे से क्लियर करेंगे और जब आप सॉल्व करेंगे तो सभी आंसर आपके मैच हो जाएंगे, ठीक है ना। तो आप सभी क्वेश्चन को सॉल्व करिए और होमवर्क में आप इसे ज़रूर सबमिट करिएगा। Okay, thank you.